Hello everyone, my name is Dr-Arvind Kumar. अक्सर ये देखा गया है कि diabetes में मेडिसिन लेने के बाद भी ब्लड शुगर कंट्रोल नहीं होता। तो इसका रीज़न हो सकता है कि diabetes की मेडिसिन्स प्रॉपर टाइमिंग्स पे नहीं ली जा रही हैं या प्रॉपर तरीके से नहीं ली जा रही हैं। तो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि diabetes के लिए कौन-कौन सी मेडिसिन्स यूज़ होती हैं और उनको लेने का तरीका क्या है। तो सबसे पहले आते हैं मेटफॉर्मिन। मेटफॉर्मिन का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है कि ये लिवर से ग्लूकोज का लेवल कम करती है और इंसुलिन को और सेंसिटिव बनाती है। इंसुलिन एक ऐसा हार्मोन होता है जो पैनक्रियाज से निकलता है और ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है। अब इसका जो, अ, ब्रांड नेम है पॉपुलर, वो आप देखिए कि कहीं ये ब्रांड नेम वाली मेडिसिन्स तो नहीं ले रहे आप, ग्लाइसीफेज, ग्लाइकोमेट, एक्सरमेट, सिटापिन। तो अब इसको लेने का तरीका क्या है? इसको लेने का बेस्ट तरीका है कि इसको आप मील्स के बाद लीजिए, खाने के बाद लीजिए और हमेशा अपने डॉक्टर से डिस्कस करिए। अ, दूसरी मेडिसिन होती है ग्लिमिप्राइड या फिर ग्लिक्लेजाइड। तो ग्लिमिप्राइड और ग्लिक्लेजाइड का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है कि ये पैनक्रियाज से इंसुलिन को रिलीज कराती है और इसका लेने का तरीका होता है मील्स के पहले, खाने से पहले इसको आप 15 से 30 मिनट पहले ले सकते हैं। अगर आप इसको मील्स के बाद लेते हैं तो लो शुगर का रिस्क बढ़ जाता है। तो ये क्या-क्या ब्रांड नेम है इस मेडिसिन के, वो आप देखिए, जोरिल, एमरिल, जीपी। तो इन सब में होता है ग्लिमिप्राइड। और अगर आप ले रहे हैं डायमैक्रॉन, ग्लाइजिड, तो ये होता है ग्लिक्लेजाइड। ये एक ही ग्रुप की मेडिसिन है। तीसरे ग्रुप की मेडिसिन होती है पायोग्लिटाजोन। पायोग्लिटाजोन का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है कि ये जो इंसुलिन हमारा बनता है उसको और सेंसिटिव करती है, उसको सेंसिटाइजर है इंसुलिन की। तो ये आप खाने के पहले भी ले सकते हैं और खाने के बाद भी ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिए कि ये डेली एक ही टाइम पे लेना है। चौथे ग्रुप की मेडिसिन है अकारबोस या वोग्लिबोस। तो इन मेडिसिन्स का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है, जो भी हम खाना खाते हैं उस खाने के ग्लूकोज को ये स्लो रिलीज कराता है, स्लो एब्जॉर्ब कराता है। और इनके ब्रांड नेम होते हैं जैसे कि वोग्लिनोम हो गया, वोलिक्स हो गया, ये है वोग्लिबोस। और अकारबोस के ब्रांड नेम होते हैं ग्लूकोबे। तो इसको लेने का तरीका है, ये लेना चाहिए फर्स्ट बाइट ऑफ मील के साथ। जैसे एक बाइट ले लिया, फिर ये मेडिसिन ली, फिर पूरा खाना फिनिश किया। अगला ग्रुप है मेडिसिन का विल्डाग्लिप्टिन, सीटाग्लिप्टिन, एलोग्लिप्टिन और लीनाग्लिप्टिन, यानी कि ग्लिप्टिन ग्रुप ऑफ ड्रग्स। इनका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन होता है कि जो भी हम खाना खाते हैं उसके रिस्पॉन्स में एक हार्मोन होता है जी एल पी वन, वो हमारे इंटेस्टीन से निकलता है और ये जी एल पी वन इंसुलिन का रिलीज इंक्रीज करता है और एक और हार्मोन होता है ग्लूकागोन जो कि इंसुलिन के अगेंस्ट काम करता है, उसका सिक्रीशन कम कराता है। तो ये एक एंजाइम होता है DPP-4, वो इस GLP-1 को डिग्रेड कर देता है, इसके लेवल को कम कर देता है। तो जो ये ग्रुप ऑफ मेडिकेशंस हैं जिसे हम ग्लिप्टिन ग्रुप कहते हैं, वो उस GLP-1 को प्रिजर्व करता है उसके एंजाइम को इनिबिट करके। तो अगर GLP-1 जो है प्रिजर्व रहेगा तो insulin in response to food वो हमारी बॉडी में प्रॉपर प्रोड्यूस होगा। तो अब इस मेडिसिन को लेने का जो तरीका है वो है कि ये आप बिफोर भी ले सकते हैं और आफ्टर भी ले सकते हैं मील्स के, लेकिन ये आपको एक ही टाइम पे लेना है। और इसके ब्रांड नेम क्या है, जैसे विल्डाग्लिप्टिन है, विल्डाग्लिप्टिन पॉपुलरली आता है ब्रांड नेम में गैल्वस या फिर ज़्यूकानोम, ये जो है विल्डाग्लिप्टिन होता है। सीटाग्लिप्टिन हो इस्तावेल या जेनुविया, लीनाग्लिप्टिन है ट्रेजेंटा करके। तो ये देखिए कि ये ट्रेड नेम की अगर आप मेडिसिन ले रहे हैं तो this is a gliptin group of drugs. Now come to the next group of the drug, और ये ड्रग का ग्रुप हम बोलते हैं S G L T inhibitor. अब S G L T inhibitor क्या होते हैं? तो S G L T inhibitor होते हैं जो कि हमारे किडनी से ग्लूकोज के एब्जॉर्प्शन को इनिबिट करते हैं। नॉर्मली क्या होता है, जब भी हमारा ब्लड का ग्लूकोज बढ़ता है तो वो किडनी के थ्रू एक्सक्रीट होता है और किडनी उसको रीएब्जॉर्ब करती है नॉर्मली। तो ये मेडिसिन्स क्या करेंगी कि उस ग्लूकोज को इनिबिट करेंगी, किडनी से एब्जॉर्ब नहीं होने देंगी वापस ब्लड में, और वो ग्लूकोज सारा का सारा फिर यूरिन में एक्सक्रीट होगा। अब ये जो ड्रग्स हैं ये होती हैं जैसे कि डापाग्लिफ्लाजोन और एम्पाग्लिफ्लाजोन या फिर कैनाग्लिफ्लाजोन, और इनके ब्रांड नेम है, ये आपने सुने होंगे, डापाग्लिफ्लाजोन का है फॉर्जिगा होता है, डापानॉम होता है, यूडापा करके मेडिसिन आती है। एम्पाग्लिफ्लाजोन की जो ब्रांड नेम है वो है जार्डियंस, कैनाग्लिफ्लाजोन का जो ब्रांड नेम है वो है सुलिसेंट। तो अगर ये मेडिसिन्स ले रहे हैं तो ये इस ग्रुप में आती हैं S G L T inhibitor. और इनको लेने का भी तरीका है बिफोर एंड आफ्टर आप कभी भी ले सकते हैं, लेकिन ये प्रेफर करिए कि या तो मॉर्निंग में लें या फिर आफ्टरनून में लें। रीज़न है इसका, इन मेडिसिन को लेने से थोड़ा सा यूरिन इंक्रीज होता है क्योंकि ग्लूकोज यूरिन में जा रहा होगा। तो अगर ये आप रात के टाइम पे लेंगे तो रात को यूरिन की फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगी और आपकी नींद डिस्टर्ब होगी। तो टेक it morning और आफ्टरनून, बट सेम टाइम पे लेना है डेली बेसिस पे। Come to the next group of drug, और जो नेक्स्ट ग्रुप ऑफ ड्रग होता है वो है इंसुलिन। तो इंसुलिन में दो तरीके के इंसुलिन होते हैं, एक होता है शॉर्ट एक्टिंग इंसुलिन जो कि खाने के इमीडिएट बाद जो स्पाइक आता है शुगर का उसको कंट्रोल करता है, और वो यूजली चार पाँच घंटे तक वर्क करते हैं। वो इंसुलिन होते हैं जैसे कि रेगुलर इंसुलिन हो गया जिसका कि ब्रांड नेम है ह्यूम इंसुलिन, या फिर वो इंसुलिन होता है जैसे कि Actrapid brand name regular insulin का शॉर्ट एक्टिंग इंसुलिन है, या फिर लिस्प्रो हो सकता है जो थोड़ा सा और जल्दी काम करता है और उसका ब्रांड नेम होता है ह्यूमालॉग। या फिर एस्पार्ट होता है जिसको आप नोवो रैपिड के नाम से जानते हैं। ये कब लेना चाहिए? ये खाने से पहले लेना चाहिए। जो शॉर्ट एक्टिंग इंसुलिन है वो खाने से पहले लें तो ज़्यादा अच्छा उनका इफ़ेक्ट आता है। खाने से पहले ये आप 10-15 मिनट पहले भी ले सकते हैं। लेकिन जो न्यूअर इंसुलिन होते हैं जैसे कि नोवो रैपिड हो गया या फिर लिस्प्रो हो गया, वो खाने के साथ भी आप ले सकते हैं। दूसरे तरह के इंसुलिन होते हैं जो लॉन्ग एक्टिंग इंसुलिन होते हैं, जो धीरे धीरे करके बॉडी में इंसुलिन रिलीज कराते हैं, जिन्हें हम बेजल इंसुलिन भी कहते हैं, जिसमें कि ग्लार्जिन है जिसको हम लेंटस, बेजालॉग इनके नाम से जानते हैं, या फिर आ, ये इंसुलिन होता है डिटीमिर जिसको हम लेवीमिर के नाम से भी जानते हैं। तो इनको लगाने का तरीका है किसी भी टाइम ये आप ले सकते हैं, बट डेली एक ही टाइम पे लीजिए। और इनका एडवांटेज होता है कि इनसे लो शुगर का रिस्क काफ़ी कम रहता है। एक ग्रुप होता है डायबिटीज़ मेडिसिन का जिसे हम बोलते हैं G L P one agonist. वो यूजली इंजेक्शन फॉर्म में होते हैं और ये ड्रग होती है लायराग्लूटाइड जिसको कि हम ब्रांड नेम विक्टोजा के नाम से जानते हैं। और इसमें एक खाने वाली मेडिसिन भी आई है और वो है सीमाग्लूटाइड जो कि हम जानते हैं राइबेलसस के नाम से। तो अब इन मेडिसिन का जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है वो है कि जो भी हम खाना खाते हैं उसके रिस्पॉन्स में ये हमारी बॉडी में G L P one hormone provide करता है, जो कि हमने देखा कि G L P one provide होने से खाने के रिलेशन में इंसुलिन निकलता है और ग्लूकागोन जो हार्मोन है वो रिड्यूस होता है। इन मेडिसिन का एक और मैकेनिज्म है कि ये एपेटाइट को, भूख को कम कर देती हैं और इससे जो स्टमक की मूवमेंट होती है वो स्लो हो जाती है, तो थोड़ा सा खाना खाने से ही एकदम से फुलनेस की फीलिंग आएगी। तो ये मेडिसिन्स वेट लॉस के भी यूज़ हो सकती हैं, वेट लॉस के काम आती हैं। तो अब इन मेडिसिन को लेने का जो टाइमिंग है वो है कि इनको प्रेफर करिए कि खाने से पहले लेना है, ताकि ये जो है खाने के रिस्पॉन्स में जो भी इंसुलिन निकल रहा है उसको जो है ये कंट्रोल करेंगे। तो ये ग्रुप ऑफ मेडिकेशन जो है G L P one agonist है एंड बेटर है कि इनको आप खाने से पहले यूज़ करिए। तो ये थे इन डायबिटीज़ को कंट्रोल करने वाली डिफरेंट मेडिकेशंस, उनके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन और उनको कब लेना चाहिए। You like this video, और अगर आपके कोई क्वेश्चंस हैं, कोई क्वेरीज हैं तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। Thank you.